यहां पर आप लिखोगे that is short notes ठीक है यह एक A4 size white page है जिसके आगे और पीछी आप लिखेंगे समझ मैं सबसे पहली चीजे important formulas उसमें होने चीए important formulas सारे के सारे important formulas वहां list करके रख लो सारे के सारे second thing is important concept और यह जो आप language यहां पर लिखोगे वो please bookish language और किताबें में चपी हुई बाते मत लिखिएगा because उसका कोई फाइदा नहीं है यहां पर जो language आप लिखोगे वो आपको समझ में आए वो वाली language आपको समझ में आए वो वाली language ठीक है जमझ मैं कि यह concept ऐसा बताया गया था इसको यहां लगाते है ठीक है important formulas important concept important questions important question सबी important questions का यहां पर क्या होना चीए बटा address की DPP number 3 की question number 7 बहुत important है वो लिख लिया module में exercise number 2 का 15th question बहुत important है वो लिख लिख लिया कोई सवाल बहुत ज्यादा जबर्दस लिखे तो उस सवाल का address और उसका हलका सा solution ठीक है उसमें यह सोचना है और जो भी आपको बाते समझ में आई throughout the chapter जो भी आपको बाते समझ में आई वो throughout the chapters वो सारी बाते आप एक जगह लिखेंगे समझ मैं important बाते या concept में आ जाएगा but important talks आप ऐसे करके लिख लिए ठीक है और सारी बाते लिखना कि यह समझाया यह करना है यह नहीं करना है इस chapter is important जही किस पर focus करता है पांचवा पॉइंट आप यह बोल सकते हो जही किस पर focus करता है जही में maximum questions कौन से topic से आई इस chapter में वो लिख लो maximum questions समझ मैं ताकि जब हम यह short notes देखें यह पर्चा देखें तो हमें समझ में आ जाए कि हमें किस की सीज पर ध्यान देना है बस क्या मेरी बात समझ गे आया ना क्या मेरी बात आपको एकदम समझ में आई कि हमें short notes जो है वो इस परकार त्यार करने एक ही a4 size paper ना अगर आपको लगता है कि उस पर लिखने वाला material कम है तो font size चोटा कर दो font size एकदम चोटा कर दो बारीग बारीग लिखिए आप ही को समझना है अलग-अलग colors के pen का use कीजिए या pen अलग-अलग colors के use कीजिए ताकि आपको बता चलेगी यह बात यह है यह बात यह है और यह वाली बात यह है तो यह कुछ बाते हैं जो आपके short notes में होनी चाहिए और after completion of each chapter after completion of each chapter आपके पास ऐसा एक page होना चाहिए उस chapter का और जितना precisely आप short notes बनाएंगे that means कि आपको उतना अच्छे से वो chapter समझ में आए और यही वो page है जो हमें काम आएगा जब हम IIT के last days में होंगे जब IIT वाला exam मान लोग दो अफ्थे बाद है तो इनी short notes को हम बार-बार पढ़कर अपना chapter revise करेंगे क्या मेरी बात समझ गए आप अच्छे से ठीक है और इसको throughout the process बनाओ बहुत है लोग सोचते कि जब revision करेंगे तब नहीं जी आपने सबसे अच्छे से chapter कम सीखा जब वो chapter चल रहा था मतलब जब उसकी duration ती जैसे और जब चीजे ताजा होती है तो हम यहां ज्यादा लिख पाएंगे